आंकणों का संकलन और आयोजन, collection and arrangement of data बच्चों इस वीडियो में हम आंकणों का संकलन, collection, करना और उन्हें संयोजित धंग से लिखना सीखेंगे आईए, आप सभी को जंगल में ले चलते हैं, जहां उल्लू साहिब कुछ जानवरों की प्रतीक्षा कर रहे हैं रोज यह सब उल्लू साहिब से कुछ न कुछ नई बातें सीखते हैं आओ बच्चों, आज तुम्हें इतनी देर कैसे हो गई? चीकू, खेल रहा था, और भूलू शहर चराने की कोशिश कर रहा था, और हमारी सलोनी सो रही थी और चीची पढ़ाई कर रही थी ठीक है, चलो, आज हम कुछ नया सीखते हैं क्या तुम सब एक खेल खेलना चाहते हो? हाँ, हाँ तो बच्चों, यह है पासा अब आप सभी बारी-बारी से इस पासे को पांच-पांच बार फेकिए और जो नंबर आता है, उन्हें हम यहां लिख लेते हैं ठीक है, पहले मैं एक, चार, छे, दो और दो तो चीकू के पासे पर आए यह अंक, अब भालू, तुम पासे को फेको ठीक है, दो, चार, पांच, पांच, चार भालू के पासे पर आए यह अंक, अब चीची और सलोनी तुम बारी-बारी से पासे को फेको और देखो कौन से अंक आते हैं एक, एक, तीन, चार, छे, पांच, चार, पांच, छे, छे तो चीची और सलोनी के पासों पर आए यह अंक अब हमने सभी के पासों पर आए अंकों की सूची बना ली है तो बच्चों, इस तरह मैं कह सकता हूँ कि मैंने तुमारे द्वारा पहेंके गए पासों से प्राप्त अंकों का संकलन किया है या इस तरह की जानकारी को मैं डाटा भी कह सकता हूँ कि तुम सभी ने पासों पर जो भी अंक प्राप्त किये मैंने उस जानकारी को इखठा किया है अच्छा क्या आप डाटा का कोई और उदाहरन दे सकते है हाँ बिल्कुल देखो अगर मुझे जानना हो कि तुम सभी के परिवार में कितने लोग हैं तो इसके लिए भी मैं एक सूची बना कर सभी से पूछ कर डाटा इकठा कर सकता हूँ जैसे यह सूची देखो इस सूची को देखकर हम जानकारी निकाल सकते हैं कि किसके परिवार में सबसे ज्यादा सदद से हैं और किसके परिवार में सबसे कम लेकिन अगर हम अपने इस डाटा को देखें तो क्या आप बता सकते हैं कि कौन सा अंक पासे पर सबसे ज़्यादा बार आया है? क्या हुआ? इसमें इतना समय क्यों लग रहा है? क्योंकि हमें पहले ये देखना है कि प्रत्ये अंक कितनी बार आया है? बिल्कुल सही और इसके लिए हम अपने डाटा को इस तरह से अरेंज करके लिख सकते हैं जैसे एक आया तीन बार, दो भी आया तीन बार और ऐसे ही सभी अंकों को अलग अलग लिख सकते हैं अरे वाह! यह तो आपने सारे नमबरों का अलग अलग समू बना लिया है एकदम सही पहले हमने अंकों का संकलन कलेक्शन किया और तुमने देखा कैसे मैंने एक से छेह सभी नमबरों को अलग अलग करके उन्हें इकठा या आयोजित करके लिखा है इस से हमें जानकारी प्राप्त करना आसान हो जाता है अब बताएं कौन सा अंक सबसे अधिक भार आया और कौन सा सबसे कम बार चार सबसे ज़्यादा बार आया पांच बार और तीर सबसे कम एक बार ही आया है बिलकुल सही तो बच्चों इस वीडियो में हमने सीखा आंकणों का संकलन, कलेक्शन, करना और उन्हें संयूजित धंग से लिखा है